दोस्तों, भारतीय railway में यूँ तो कई ऐसी ट्रेनें हैं जो अपनी पॉपुलैरिटी और पंक्चुअलिटी के लिए जानी जाती हैं, लेकिन बात करें train speed की तो भारत में सबसे तेज़ चलने वाली ट्रेन gatimaan express है, जो कि 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। और इसके अलावा कई ऐसी राजधानी और शताब्दी ट्रेन्स हैं जो 130 से 140 किलोमीटर प्रति घंटा की speed से चलती हैं। तो यहाँ पर बात यह है कि indian railway में डब्ल्यू ए पी फाइव और डब्ल्यू ए पी सेवन जैसे लोकोमोटिव हैं जो किसी भी ट्रेन को 200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से खींचने में सक्षम हैं। और एल बी एच रेक से युक्त ऐसे ही ट्रेन्स हैं जो कि 180 से 200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने में सक्षम हैं। फिर भी India में ट्रेन जो हैं वो 160 किलोमीटर पर आवर की speed से ज़्यादा तेज़ क्यों नहीं चलती हैं? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि भारतीय railway में ट्रेन 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ क्यों नहीं चलती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं RAIL JOURNEY WITHRahul. दोस्तों, भारतीय railway में ट्रेनें 160 की speed से ज़्यादा तेज़ क्यों नहीं चलती हैं, इस बात को समझने के लिए हमें indian railway के ट्रैक्स, signaling system और लेवल क्रॉसिंग जैसे फैक्ट्स को समझना पड़ेगा। तो दोस्तों, चलिए एक एक करके इन फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं railway ट्रैक्स की। तो दोस्तों, भारत में जो railway ट्रैक्स बिछाए गए हैं वो अंग्रेज़ों के द्वारा बिछाए गए थे, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं। और सेम इसी तरह के ट्रैक्स बाहर विदेशों में भी हैं जिन पर सिंपल ट्रेन्स यानी express ट्रेन चलती हैं। तो जाहिर सी बात है कि ये ट्रैक्स 200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार झेलने में सक्षम हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पर विदेशों में चलने वाले बुलेट ट्रेन वाले ट्रैक्स की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो ट्रैक्स 250 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ऊपर वाले ट्रैक्स हैं और इनसे काफ़ी ज़्यादा मजबूत भी हैं। लेकिन दोस्तों, जो ट्रैक्स पहले बिछाए गए थे उनमें काफ़ी ज़्यादा कर्व हैं और इसी कर्व वाले track पर अगर ट्रेन speed में गुजरेगी तो वो पटरी से एक तरफ से उतर जाएगी। इसलिए India में जो ट्रेन्स हैं वो 130 से 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ नहीं चलती हैं। दोस्तों, दूसरा फैक्ट है यहाँ का signaling system. दोस्तों, भारतीय railway का जो signaling system है वो बहुत ही पुराना system है और ऐसे में अगर कोई ट्रेन 200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी तो रेड सिग्नल कब आएगा और कब चला जाएगा लोको पायलट को पता ही नहीं चलेगा। इसीलिए India में जो है वो ट्रेन 160 किलोमीटर प्रति घंटा की speed से ऊपर नहीं चलती हैं।
ये भी India में तेज़ ट्रेनों के ना चलने का एक प्रमुख कारण है। दोस्तों तीसरा फैक्ट है लेवल क्रॉसिंग। दोस्तों विदेशों में जो फास्ट ट्रेनें चलती हैं उनके लिए जहां पर लेवल क्रॉसिंग है वहां पर या तो ऑटोमेटिक गेट्स लगे हुए हैं या फिर ट्रैक्स ही एलिवेटेड हैं, जिससे किसी भी दुर्घटना होने का डर नहीं रहता है। जबकि भारत में अभी भी ऐसी कई लेवल क्रॉसिंग हैं जहां पर ना तो ऑटोमेटिक गेट लगे हुए हैं और ना ही track जो हैं वो एलिवेटेड हैं, जिसकी वजह से जो ट्रेनें हैं वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की speed से ऊपर नहीं चल सकती हैं। और चौथा फैक्ट ये है कि लोकोमोटिव के एरोडायनेमिक का ना होना। दोस्तों भारत के जो लोकोमोटिव हैं उनका आगे वाला जो पोर्शन है वो ज़्यादा speed वाली हवा के अनुरूप नहीं है, इसीलिए उस पर हवा का प्रेशर ज़्यादा रहता है, जिसके कारण भी ट्रेन की speed जो है वो ज़्यादा नहीं अचीव कर पाती। दोस्तों यही कारण है कि वंदे भारत एक्सप्रेस जैसी ट्रेन जिसका ट्रायल 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हुआ था, वो आज भी 130 से 140 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती हैं। इसका कारण ये है कि ट्रैक्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कर्व वाले हैं और यहाँ का signaling system जो है वो काफ़ी पुराना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ अब आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि India में जो ट्रेनें हैं वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ऊपर क्यों नहीं चलती हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर से प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।